तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कक्षा बारह इतिहास, आपकी पुस्तक दो है ये, मतलब तीन पुस्तकें हैं आपकी कुल मिला के। पार्ट पाँच है यात्रियों के नज़रिए, भारतीय इतिहास की कुछ विषय भाग दो जो किताब है उसमें से लिया गया ये पहला पार्ट है उसका, लॉजिकली पार्ट नंबर पाँच है। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। इस चैप्टर के आपको जो है नोट्स, एमसीक्यूज, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, ये सारी चीज़ों के वीडियोस और साथ में लिखे हुए दोनों काम मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में पेज और प्लेलिस्ट दोनों का लिंक है, जरूर से चेक कर लेना। शुरू करते हैं कहानी को। हर एक वीडियो जो है, मतलब हर एक चैप्टर जो है दो भागों में होता आ रहा है, क्योंकि चैप्टर काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं और बड़े चैप्टर्स को अगर डिटेल में समझते हैं तो टाइम लगता है उस चीज़ में। सो हर एक जो चैप्टर है वो दो दो भागों में बना हुआ है और इससे पहले के जो है चार चैप्टर मैंने आपको ऑलरेडी करवा दिए हैं, नहीं देखे तो देख लेना और कुछ टाइम के बाद देखोगे सारी बुक आपको मिल जाएगी, प्लेलिस्ट खोल के जरूर से देख लेना। तो ये भाग एक है फिलहाल के लिए। अब यहाँ पे क्या है, यात्रियों के नज़रिए समय बदल रहा था, लोगों को कुछ पता चल रहा था। क्या पता चल रहा था? अरे हाँ, उस देश के अंदर ब्राह्मण रहते हैं, हाँ वहाँ पे सोना भी है, वहाँ पे खजाना है, वहाँ पे बुद्ध धर्म चल रहा है भाई साहब, यहाँ पे जैन धर्म भी है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें लोगों को पता चल रही थी धीरे धीरे। और वो पता कैसे चल रही थी? वो पता चल रही थी कुछ लोग एक देश से दूसरे देश आ जा रहे थे, तीर्थयात्री जिनको बोला जाता है, जो ऐसे घुमंतु टाइप के लोग थे, वो तीर्थयात्री बोला गया उनको। यानी कि जैसे आप कहीं पर जाते हो किसी भगवान की, भगवान को देखने कहीं पर भी दूर दराज के इलाके में, तो आपको तीर्थयात्री बोला जाएगा। वैसे ही वो लोग जैसे फ्रांस हो गया, चाइना हो गया, चाइना से तो आए थे दो बंदे, स्वेंत सांग और फांस, ये पता नहीं फासियन, फासियन था और स्वेंत सांग, ये चाइना से आए थे बुद्ध धर्म को मतलब पढ़ने, उसका अध्ययन करने, तो उनको तीर्थयात्री बोला गया। वैसे ही फ्रांस से आए, दूसरे अलग अलग देशों से, महाद्वीप से लोग आ रहे थे। भारत के अंदर ही नहीं, बाकायदा दुनिया के अलग अलग हिस्सों में उनको जाना होता था। यानी कि कभी भारत आ रहे हैं, कोई चीन जा रहा है, कोई श्रीलंका जा रहा है, कोई कहीं और जा रहा है, मतलब ऐसे घूम घूमते रहते थे। वो पूरी दुनिया का बोल सकते हो अध्ययन कर रहे थे ये लोग। तो इन यात्रियों के जो है नज़रिए लिखे गए किताबों के अंदर। किताबें, वो किताबें जो हमें मिल गई, बहुत पुरानी थी वैसे मिल गई, लेकिन उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई उस टाइम के आम समाज के बारे में, आम लोगों की ज़िंदगी के बारे में, उनके रीति रिवाजों के बारे में। तो वही चीज़ हम इस चैप्टर में जानने वाले हैं। एक आइडिया मिल गया होगा आपको इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी। हाँ, एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हो, इस चैप्टर में से बहुत कम क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम्स के लिए, मतलब बहुत मुश्किल से मिलेगा अगर आप हरियाणा बोर्ड से हो। अगर आप किसी दूसरे बोर्ड में हो तो अलग-अलग सीन होते हैं अपने अपने बोर्ड के। बाकी फ़िलहाल मैं हरियाणा बोर्ड के लिए बता सकता हूँ कि इस चैप्टर में से बहुत ही कम आता है, मतलब बहुत रेयर होता है कि क्वेश्चन देंगे।
अब यहाँ पे नाम भी बड़े अजीबोगरीब है। पहला नाम है जो है अल बिरूनी तथा किताब उल हिंद। किताब थी एक उल हिंद और एक अल बिरूनी नाम का कोई व्यक्ति होगा। देखते हैं, अल बिरूनी नाम का जो व्यक्ति था इसका जन्म उज्बेकिस्तान में स्थित ख्वारिज्म में सन नौ सौ तिहत्तर में हुआ था। मतलब जब ये ईसा पूर्व ख़त्म हो जाते हैं ना, जैसे 1970, 1800, 1700, 1600, 1520, ऐसे वो टाइम पीछे पीछे लेके चलो आप, तो वो 973 जब मतलब टाइम शुरू ही हुआ था लगभग लगभग, तो उस टाइम की बात कर रहे हैं यहाँ पे। इनका जन्म इस टाइम पे हुआ था 973 में। और ख्वारिज्म शिक्षा का एक महत्वपूर्ण केंद्र था, यानी कि यहाँ पे पढ़ाई लिखाई जैसे होता है ना कि दिल्ली CBSE का केंद्र है तो यहाँ पे अच्छी पढ़ाई होती है, वैसे ही जो है अलग अलग केंद्र होते हैं। तो ख्वारिज्म जो है शिक्षा का एक अच्छा महत्वपूर्ण केंद्र था और अल बिरूनी ने उस समय उपलब्ध सबसे अच्छी शिक्षा प्राप्त कर ली थी। वह कई भाषाओं का ज्ञाता था जिसमें सीरियाई, फारसी, हिब्रू तथा संस्कृत शामिल है। अब ये संस्कृत बाद में सीखी थी उसने थोड़ी सी, क्योंकि संस्कृत भारत वाली साइड में जब आया तब पता लगा था उसको ऐसी कोई भाषा है। उसको बहुत सारी दिक्कतें भी आई बाद में, लेकिन यार हार ना मानना उसकी अच्छी बात थी। यहाँ पे बताते हैं कि हालांकि जो है ना उसको यूनानी भाषा का जो है वो जानकार नहीं था, उसको यूनानी भाषा नहीं आती थी। अगर आपको इतिहास अगर हम शुरुआत से पढ़ रहे हो, वीडियोस देख रहे हो, तो पता होगा कि जो यूनानी भाषा है, वहाँ पे यूनान के अंदर जो है ना, जो जैसे हड़प्पा सभ्यता मिली थी भारत में, वैसे ही यूनानी जो सभ्यता थी वो पुरानी थी, हड़प्पा सभ्यता से पहले मिल गई थी। तो वहाँ पे बहुत सारी भाषाएं थी और यूनान की जो भाषा थी वो अलग थी, इधर वाली भाषा अलग थी। तो इस वजह से बता रहे हैं कि यूनानी भाषा उसको नहीं पता थी, पर फिर भी वह प्लेटो अन्य यूनानी दार्शनिकों के कार्य से पूरी तरह से परिचित था। ये वो लोग थे जो यूनानी में लिखा करते थे, तो फिर भी इसको पता था। कैसे पता था? जिन्हें उसने अरबी अनुवादों के माध्यम से पढ़ रखा था। अब ये जो लोग थे ना, मतलब ऐसे कोई भी व्यक्ति जो है, किसी ने किताब लिखी उसका अनुवाद होता है कि यूनानी में लिखा, फिर संस्कृत में किसी ने और लिख दिया, किसी ने पाली में लिख दिया, ताकि लोगों को तक वो बात पहुंचे जो वो बताना चाहता है अपनी किताब के माध्यम से। तो वो जो है उन्हीं उसी माध्यम से, उन्हीं अनुवादों में एक अरबी अनुवाद था, तो उसके माध्यम से उसको प्लेटो और उन लोगों के बारे में पता लग गया था। सन 1017 ईस्वी में ख्वारिज्म पर आक्रमण के पश्चात सुल्तान महमूद यहाँ के कई विद्वानों और कवियों को अपने साथ राजधानी गजनी ले गया। देखो ये पहरा पूरा हाईलाइटेड है, पढ़ लेना, एग्जाम में अगर आता है तो इसमें से पूछे जा सकते हैं एमसीक्यू या वन वर्ड टाइप क्वेश्चंस। तो यहाँ पे क्या हुआ था, समय ऐसे बीत रहा था, देखो 973 से 1017, 17 साल यहाँ पे और कुछ साल यहाँ पे, मतलब सत्तर तीस सत्ताईस साल यहाँ पे, तो मतलब आधी सी उम्र हो गई होगी उसकी।
तो उस टाइम पे जो है ना सुल्तान महमूद ने यहाँ पे हमला कर दिया। राजा लोग थे, सल्तनतें बनी हुई थी, तो हमला कर दिया। और हमले के दौरान जो है ना उसने बंदी बना के ले गए, बहुत सारे कवि थे, विद्वान लोगों को, पढ़े लिखे लोगों को बंदी बना के अपने साथ ले गए और वहाँ पे उनसे काम कराया गया। अब यहाँ पे जो है अल बिरूनी जो ये लेखक है ये भी उन्हीं में से एक था, लेकिन बाद में वहाँ पे जाने के बाद में इसने बहुत सारा मतलब उनके लिए काम किया गजनवी के लिए, और गजनी में जाके, सॉरी गजनी में जाके महमूद, सुल्तान महमूद के लिए उसने काम किया, राजकवि भी बने, काफ़ी लंबे समय तक वहाँ पे करा। उसके बाद में वो जो है बताते हैं आठवीं शताब्दी से ही उसको से ही संस्कृत में रचित खगोल विज्ञान, गणित और चिकित्सक कार्यों का अरबी भाषा में अनुवाद होने लग गया था। ये जैसे भारत के अंदर है ना, संस्कृत के अंदर माना जाता है कि जो पुरानी चीज़ें थी, ज्ञान भरी चीज़ें थी, वो भारत वाले लोगों ने पहले लिख दी थी और उसके बाद वो अनुवाद होती गई। कहीं पे फ्रांस में पहुंच रही है, कहीं अरब में पहुंच रही है, कहीं यूनान, पता नहीं कहाँ कहाँ के देशों में वो पहुंचती जा रही थी धीरे धीरे, ठीक है। तो इसने भी जो है इसी तरीके से अनुवाद के माध्यम से यहाँ पे ज्ञान को प्राप्त करने की काफ़ी कोशिशें करी, बहुत सारी चीज़ें इसको पता लगी नहीं नहीं, और लंबे वर्ष अरसे तक इसने काम किया महमूद के लिए। तो समझ रहे हो ना, फिर तो मतलब नॉलेज मिलती जाती है जब एक एरिया में छोड़ के भी नहीं भाग सकते, बंदी हो तुम यार, तो वो सीन था और काफ़ी लंबे समय तक इस वजह से उसको काम करना पड़ा था। अब यहाँ पे इसको संस्कृत, धर्म, दर्शन का ज्ञान, ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ों की उसको जो है नॉलेज हो चुकी थी। अब बात करते हैं किताब उल हिंद जो इसने लिखी थी, किस बंदे ने लिखी थी, अल बिरूनी। देखो नाम मैं बोल रहा हूँ, सिंपल बात है, याद नहीं रहते, मुझे भी नहीं रहते, आपको याद रहते हो तो अच्छे, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। मतलब एक बात लॉजिकली ये होती है एग्जाम टाइम पे ना, किताबें किताबें और उनके नाम, उनके लेखक हम भूल जाते हैं ऐन मौके पे, बिल्कुल जब एग्जाम होने वाले होते हैं वही सीन होता है। यहाँ पे बड़े ही अजीब अजीब से नाम है, वो तो बिल्कुल याद नहीं रहते। अब देखो यहाँ पे किताब उल हिंद, ये जो किताब थी ये अरबी में लिखी गई अल बिरू की कृति किताब उल हिंद की भाषा सरल और स्पष्ट है। ये मतलब ये तो लिखना ही होता है यार, इससे ज़्यादा क्या बताएंगे, ये तो कॉमन सी बात है। अगर सरल स्पष्ट की बजाय हम लिखते ये तो डिफिकल्ट भाषा है, कौन पढ़ेगा फिर, कौन जानना चाहेगा उस किताब के बारे में। यह एक विस्तृत ग्रंथ है जो धर्म और दर्शन, त्योहारों, खगोल विज्ञान, कीमिया, रीति रिवाजों, प्रथाओं, सामाजिक विज्ञान, भरतौल, मापन विद्या, मूर्ति, मूर्तिकला, कानून, मापदंड विज्ञान आदि के विषयों पर 80 अध्यायों में विभाजित है। यानी कि एक किताब है जिसके अंदर 80 पाठ है और उनको अलग-अलग कर रखा। ये पाठ में कानून पढ़ाएंगे, ये पाठ में आपको मूर्ति कला पढ़ाएंगे, उस टाइम में कैसी थी, मतलब उस इलाके में कैसी मूर्ति कला है, शिल्प कला कैसी है, वहाँ का विज्ञान कैसा है, क्या अंतरिक्ष में कुछ देखते हैं, कौन से रीति रिवाज हैं, कौन सी प्रथाएं हैं, आम जिंदगी कैसी है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है ना समाज के अंदर, वो सारी चीज़ें उसने लिख दी एक ही किताब के अंदर। ये थोड़ी सी वियर्ड लगेगी आपको कि एक ही किताब में सब कुछ है, geography, political history, economics, Hindi, English, Urdu, सब भर दिया एक ही किताब में, समझ रहे हो ना। मतलब उसके 80 पाठ बनाए ऐसे, वैसे आपके भी इतने ही होंगे आप अगर सारी किताबों के पाठ मिला के देखो, तो वही सीन हो गया था बस, ठीक है, मतलब सब मिक्सअप हो गया मामला सारे का सारा। तो यहाँ पे ये फोटो आप देख सकते हो, तेरहवीं सदी की अरबी पांडुलिपि का एक चित्र यहाँ पे बनाया गया है ये। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। देखो लेखकों के नाम, किताब क्या थी, उसमें क्या था वो पता होना चाहिए, बस आपको मोटा मोटा सा पता रखना बस, मेन तो लेखक और किताब का तो पता होना ही चाहिए। इब्न बतूता का रिहला, इब्न बतूता क्या नाम है भैया, एक आरंभिक विश्व यात्री, शुरुआती दौर थी, मतलब शुरुआत हो रही थी, लोग जो है इधर उधर जा रहे थे। इब्न बतूता द्वारा अरबी भाषा में लिखा गया उनका यात्रा वृत्तांत जिसे रिहला कहा जाता है, ये इसकी किताब है रिहला, रिहला ये नाम है इसकी किताब का। और इसकी तो यार मस्त कहानी है, उस वाले बंदे से भी मस्त कहानी है। उसको तो जो है ना महमूद पकड़ के ले आया था अपने साथ गजनी में, वहाँ पे काम किया उसने, मजबूरी हो गई थी उसकी। इसकी कहानी बिल्कुल हटके है। मोरक्को के इस तीर्थयात्री का जन्म तैजी तैजियर के सबसे सम्मानित और शिक्षित परिवारों में से एक, जो इस्लामी कानून या फिर शरिया पर अपनी विशेषज्ञता के लिए प्रसिद्ध था, वहाँ पर हुआ था। देखो वो उसका जन्म कहाँ हुआ था, वहाँ पे भी शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र था, वहाँ पे हुआ, अच्छी शिक्षा ली उसने। इसका भी एक शिक्षित परिवार में ही हुआ, मतलब पढ़े लिखे थे दोनों के दोनों के परिवार कुल मिला के। और यहाँ पे क्या हुआ, इसकी जो है ना शुरुआत में ही प्राचीन मतलब बचपन में ही उसने जो है साहित्य और शास्त्र रूढ़ जो है कम उम्र में ही प्राप्त कर लिया, उनकी शिक्षा उनका ज्ञान पढ़ लिया था उसने। 1332 से 33 में भारत के लिए प्रस्थान करने वाले करने से पहले वह मक्का की तीर्थ यात्राएं सीरिया, इराक, फारस, यमन, ओमान, पूर्वी अफ्रीका के कई तटीय व्यापारिक बंदरगाहों की यात्रा कर चुका था। अब यहाँ पे क्या हुआ ना, यहाँ पे जो है ना वो जाना चाहता था, वो यात्रा करना चाहता था भारत की, और उसने क्या किया, अपना घर परिवार छोड़ के चला गया था ऐसे ही नॉर्मली, मतलब माता पिता को सबको छोड़ के और भाग गया एकदम से, अकेला ही भाग गया, किसी की जरूरत नहीं। ऐसे होता है ना, पहले क्या होता था, लुटेरे मिलते थे रास्ते रास्ते में कहीं पे भी, तो वो जो है ना झुंड में चला करते, जो व्यापारी लोग हो गए या फिर कोई भी तीर्थ यात्री हो गए, वो झुंडों में चलते ताकि वो लूटे ना जा सके। ये अकेला ही भाग गए घर बार छोड़ के, और कि मैं तो उधर जा रहा हूँ बस। और उसके बाद आप यकीन नहीं करोगे, लगभग ये बताते हैं बुक में आगे आएगा, तीस साल के बाद ये बंदा वापिस आता है अपने देश में, सारे भारत, चीन, श्रीलंका, पता नहीं कहाँ कहाँ जा जू के फिर वापस आता है तीस साल के बाद। अब आप एक बार सोच के देखो जरा कि क्या तीस साल के बाद इसका घर वहाँ पे होगा, जिंदा भी होगा या बाढ़ वाड़ आ गई ख़त्म हो गया होगा, पता नहीं। जो भी है इसकी कहानी इसी की जुबानी। और आगे वो जो है या अपना यात्रा वृत्तांत लिखता है, वहाँ का शासक लिखवाता है, क्योंकि इसने काफ़ी लंबा समय वहाँ पे बिताया था बाहर के दुनिया में, तो उसमें लिखवाता है, पूरा बताता है सारा कुछ, तो वो सीन है ये। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। और मेन मेन हाईलाइट्स मैंने कर ही रखे हैं वो।
सुल्तान उसकी विद्वत्ता से प्रभावित हुआ और उसे दिल्ली का काजी या फिर न्यायाधीश नियुक्त कर दिया गया। अब ये जो है ना, जब भारत आया था, दिल्ली आया था, तो यहाँ पे बताते हैं तुगलक, सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में सुना था तो, और कला और साहित्य के एक दयाशील संरक्षक के रूप में उसकी ख्याति से आकर्षित हो बतूता ने मुल्तान और उच के रास्ते होकर दिल्ली की ओर प्रस्थान कर दिया। अब यहाँ पे जो है ना, ये खुश हो गया राजा उससे। राजा खुश होते ही राजा ने उसको जो है मुख्य न्यायाधीश बना दिया, मतलब निर्णय लेगा कुछ, तू मेन मेन से कुछ निर्णय होंगे तो वो तू ले सकता है। वह इस पद पर कई वर्षों तक रहा और उसने फिर क्या हुआ, विश्वास खो गया, राजा को भरोसा नहीं रहा उस पर, मतलब हो गया होगा कुछ पंगा यार, और उसको जेल भेज दिया गया, कारागार। थोड़े बहुत दिनों तक जेल रहा, उसके बाद उसको निर्दोष साबित किया गया, मतलब गलतफहमी हो गई थी, कुछ गड़बड़ हो गई थी बीच में, और उसके बाद उसको फिर से काम पे लगा दिया गया। तेरह सौ बयालीस में मंगोल शासक के पास सुल्तान के दूत के रूप में चीन जाने का आदेश दिया गया और इसको भेज दिया, चल बेटा निकल ले इधर से, अब चीन भेज दिया इसको राजा ने, ठीक है। और ये रास्ते में जाते हुए असम और पता नहीं कहाँ कहाँ घूमते हुए मजे में पहुंच रहा है। पहले ये भी था यार कि जो जाना होता था ना कहीं पे रास्ते में, तो ऐसा नहीं था कि सीधा आप ट्रेन में बैठो या जहाज बुकिंग, जहाज तो छोड़ो ही, ट्रेन में बैठो और बुकिंग लो और पहुंच जाओ, ऐसा नहीं था उस टाइम पे। उस टाइम पे हालांकि बैलगाड़ियाँ भी ढंग से नहीं थी, मतलब बहुत रेयर चीज़ हो गई अगर कहीं पे दिख गई तो। तो सोच लो मतलब पैदल ही चलना है पूरे रास्ते, और भारत से दिल्ली से चीन जाना, और चीन के अंदर भी जो है मेन मेन इलाके, मतलब जो चीन की राजधानी है वहाँ तक गया था ये, बीजिंग के आसपास तक के इलाके तक भी गया ये। तो इतनी दूर तक जाना यार पैदल, वो भी मतलब मेहनत भरा काम था उस टाइम पे भी। और समय तो पूछो ही मत, मतलब फ्री है समय तो। उसने व्यापक रूप से चीन की यात्रा की और वह बीजिंग तक गया, लेकिन वहाँ लंबे समय तक नहीं रुका, मज़ा नहीं आया होगा यार, कीड़े मकोड़े मिल गए होंगे उसको खाने को। तेरह सौ सैंतालीस में उसने वापस अपने घर जाने का निर्णय ले लिया। देखो कब छोड़ के आया था, तेरह सौ सैंतालीस में। अब उसने मन किया कि चल यार अपने घर चलते हैं। तीस साल बीत चुके थे उसको और अब वो पहुंचता है अपने घर। घर पहुंचते ही राजा बोलता है भाई साहब आ जाओ, इधर आओ तुम। और क्या देखा उधर, तीस साल बिता के आए हो तुम। तो पूरा जो है उसने अपनी जर्नी जो है वहाँ पे लिखवानी पड़ी, नहीं तो राजा मरवा देता क्या पता। तो वो जो पूरी कहानी बताता है अपनी कि मैंने ये ये देखा, ऐसे ऐसे रीति रिवाज थे ये, तो वैसे अपनी किताब वो खुद भी लिख रहा था, लेकिन राजा को भी लिखवानी पड़ी उसने, और वहीं से हमको ये चीज़ें मिली हैं, सुरक्षित रखी गई थी। आगे बढ़ते हैं, ये देखो ये है आपका कुछ, ये दिल्ली, ये दिल्ली जो है ना, दिल्ली है जो उसका पुराना नाम है उसका, ये दिल्ली। और ये नदियां हैं, ये सिंधु घाट, सिंधु नदी यहाँ पे सभ्यता थी, सिंधु घाटी सभ्यता याद हो आपको। तो इधर वाले इलाके से जो है बंदे इधर आया करते थे, मतलब काफ़ी लंबा रास्ता होता था ये लॉजिकली। अब देखते हैं आगे, तो आगे बढ़ते चलते हैं।
हाँ यहाँ पे देखते हैं तीसरा लेखक फ्रांसवा बर्नियर, एक विशिष्ट चिकित्सक। ये व्यक्ति था एक डॉक्टर, अच्छा डॉक्टर था, काम भी मिल गया इसको जब घूमने आया था ये भारत में। तो बताते हैं लगभग 1500 ईस्वी में, देखो वो कहानी सुन रहे हो ना आप, नौ सौ तिहत्तर ईस्वी, उसके बाद 1300 में आ गए, फिर 1500 में आ गए, मतलब आगे समय जा रहा है कहीं कहीं सौ वर्षों के बाद, ऐसे नहीं कि रोज की रोज कोई आए जा रहा है, मतलब आते होंगे, उन्होंने कुछ लिखा नहीं होगा, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे बताते हैं 1500 ईस्वी में भारत में पुर्तगालियों के आगमन के पश्चात उनमें से कई लोगों ने भारतीय सामाजिक रीति रिवाजों, धार्मिक परंपराओं के विषय में विस्तृत वृत्तांत लिखे। उनमें से कुछ चुनिंदा लोग जैसे कि जैसुई रॉबर्ट नोबिली ने भारतीय ग्रंथों को यूरोपीय भाषा में अनुवादित भी किया। सबसे प्रसिद्ध यूरोपीय लेखकों में एक नाम आता है दुआर्ते बरबोसा, इसका नाम भी आता है। ऐसे नाम आते जाएंगे, डोंट वरी, घबराने का नहीं है बिल्कुल भी। फ्रांसीसी जोहरी जो बेस्ट, क्या नाम है ये, बैप्टिस्ट टेस्मियर का था, जिसे कम से कम छः बार भारत की यात्रा करी थी। एक जोहरी था फ्रांस का, इसने जो भी नाम है ये पढ़ लेना, दोबारा मैं नहीं पढ़ना। तो इसने छः बार भारत की यात्रा करी थी अपनी ज़िंदगी में। उसके बाद बताते हैं यहाँ पे उसके अलावा इनमें से कई यात्री जैसे कि इतालवी चिकित्सक मनुकी कभी भी यूरोप वापस गए नहीं, भारत में आए और बस गए इधर ही। बोला मैं तो इधर का ही बंदा हो गया, मैं नहीं जा रहा वापस, मुझे वहाँ मज़ा नहीं आता। तो ये जो मुनकी था ये इधर ही बस गया। फ्रांस का रहने वाला फ्रांसवा बनियर बर्नियर एक चिकित्सक, राजनीतिक दार्शनिक और एक इतिहासकार था। देखो अब आप बोलोगे भाई बताना तो इसके बारे में था, फ्रांसवा बर्नियर के बारे में, ये किस किस के बारे में बता दिया इन्होंने, नाम तो याद रहने नहीं वाले। देखो ये नाम <laughs> किसी को याद करने की जरूरत नहीं है, बस हाँ पता होना चाहिए थोड़ा सा, अगर है तो ठीक है, याद रहे तो अच्छी बात है। बाकी हाँ नोट्स बना दूंगा मैं, तो नोट्स में देख लेना आप, नोट्स में इजी रहेगा आपको थोड़ा, ये नाम वाम पढ़ने में ढूंढ ढूंढ के नहीं पढ़ने पड़ेंगे ऐसे। चलो आगे बढ़ते हैं कहानी में। तो कई और लोगों की तरह ही वह भी मुगल साम्राज्यों में अवसरों की तलाश में आया था। अवसरों का बोले तो काम करने की तलाश में वो भारत आया था। सोलह सौ छप्पन से सोलह सौ अड़सठ तक भारत में बारह वर्ष तक वो रहा और मुगल दरबार से नज़दीकी रूप से वो जुड़ा रहा, मतलब वहाँ पे काम किया। वो जो है ना वहाँ पे जैसे होता है ना कि एक राजसी चिकित्सक होता है, वो बन गया था वहाँ पे ये। उसके अलावा जो है बाद में ये बुद्धिजीवी और वैज्ञानिकों के रूप में भी वहाँ पे काम किया। मतलब अच्छी ज़िंदगी निकल गई यार, और क्या चाहिए था इसको। अब बताते हैं पूरब और पश्चिम की तुलना। पूरब और पश्चिम की तुलना से यहाँ पे इसका मतलब है कि जो दुनिया है इसका पूर्वी हिस्सा, पूर्वी हिस्सा बोले तो चीन, भारत, जापान ये वाला इलाका, और पश्चिमी हिस्सा जहाँ पे अमेरिका, यूरोपियन देश जो हैं, तो इनका जो है इनकी जो भाषा शैली है, जो रीति रिवाज है, इनमें बहुत ज़्यादा अंतर देखने को यहाँ पे मिले थे। मतलब बहुत ही ज़्यादा फ़र्क था इन पे। इधर वाले में जो है ना आम ज़िंदगी जी रहे थे वो, इनको जो है इधर वाले इलाके वाले लोगों को असभ्य मानते थे कि इनको ज़्यादा समझ नहीं है, बेवकूफ़ से लोग हैं, खुद को जो है ज़्यादा बुद्धिमान, बुद्धि प्राणी जीव बताया करते थे।
तो ये भी था यार, क्या करे अभी इनका। अब बात आती है आगे, एक अपरिचित संसार की समझ, अल बिरूनी सांस्कृतिक परंपरा। यहाँ पे जो है एक अपरिचित संसार, यानी कि वो संसार जिसके बारे में हमको पता नहीं है कुछ भी, समझने में बाधाएं और उन पर विजय, यानी कि जब किसी दूसरे देश की संस्कृति को आप समझते हो बड़ी दिक्कतें आती है, बहुत दिक्कतें आती है। क्या होता है देखो, मैं आपको इन शॉर्ट बताता हूँ। आप भारत के हो, आपको हिंदी आती है, सिर्फ हिंदी आती है, ठीक है। आप गए फ्रांस के अंदर, फ्रेंच बोली जाती है, मुझे नहीं आती फ्रेंच, क्या करोगे वहां जाके, क्या किसी से बात कर पाओगे? वो बात कर भी रहा है तो क्या समझ पाओगे क्या कह रहा है वो? मतलब तकलीफ है। कोई एक मिल गया तो शायद कुछ थोड़ा सा मसला आसान हो जाए, कुछ समझा पाए वो, अगर वो तुम्हारी भाषा भी जानता हो तो, मतलब हिंदी भी जानता हो या फिर एक ऐसी भाषा जानता हो जो तुम्हें भी आती है उसको भी आती है, तो इस तरीके से समझा जाता है। लेकिन यहाँ पे वही दिक्कतें बता रहा है लेखक कि जो है ना, यहाँ पे अल बिरूनी को बहुत सारी दिक्कतें हैं। एक तो शुरुआत में आया, भाषा की इतनी समझ थी नहीं, तो यहाँ पे बताते हैं क्या क्या दिक्कतें आई। उन्हें कई अवरोधों की चर्चा की जो उनके अनुसार समझ में बाधक थे। पहला अवरोध भाषा थी, भाषा के बिना कुछ नहीं, यानी कि वो यहाँ पे बोली जाती पाली, संस्कृत, वहाँ पे यूनानी या फिर दूसरी भाषा, यूनानी तो उसको आती नहीं थी, जो भी भाषा थी यार उधर की, वो अपनी भाषा बोलता, इधर अपनी भाषा चल रही है, तो कैसे समझ में आएगा, बड़ी दिक्कत आई उसको। उसके बाद में बताते हैं, उसके अनुसार संस्कृत अरबी फारसी में से इतनी अलग थी कि विचारों और सिद्धांतों को एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवादित करना बहुत मुश्किल था। यानी कि जैसे होता ना, एक भाषा इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट करते हो तो इंग्लिश की हिंदी कुछ और ही निकल के आती है, आप कभी ट्रांसलेट किया हो तो पता होगा आपको कि गड़बड़ हो जाती है, हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करो तो इंग्लिश गड़बड़ हो जाती है। तो वही सीन हुआ यहाँ पे भी कि जब संस्कृत को अरबी और फारसी में उसको अनुवादित करने की कोशिश करी गई तो या तो मतलब बदल जा रहा, मतलब सही रखने की कोशिश की जा रही तो भाव बदल जा रहे, मतलब बड़ी दिक्कतें आई उसको। उसके अलावा बताते हैं उसके द्वारा चिन्हित दूसरा अवरोध धार्मिक अवस्था और प्रथा में भी अलग था, मतलब कि वहाँ की परंपराएं, रीति रिवाज, ये सारी चीज़ें वहाँ की अलग थी, यहाँ पे अलग था। उसके अनुसार तीसरा अवरोध अभिमान था, यानी कि समझ लो बस वहाँ पे लोग अपना ज्ञान दे रहे, यहाँ पे अपना ज्ञान दे रहे, सब मामला उलझा पड़ा था इसके लिए। बाकी यहाँ किताब जरूर लिखी भाई, हार नहीं मानी इस बंदे ने, ये कमाल की बात है। अल बिरूनी का जाति व्यवस्था का विवरण, यहाँ पे जाति व्यवस्था के बारे में भी ये बताते हैं कि जो है ना अल बिरूनी ने अन्य समुदायों के में प्रतिरूपों की खोज के माध्यम से जाति व्यवस्था को समझने की कोशिश करी।
क्या समझ में आया होगा इसको? उसने लिखा कि प्राचीन फारस फारस में चार सामाजिक वर्गों को मान्यता थी। घुड़सवार शासक वर्ग को, भिक्षु को, आनुष्ठानिक पुरोहितों को, चिकित्सक, खगोलीय शास्त्री, अन्य वैज्ञानिक और अंत में कृषक और शिल्पकारों को। दूसरे शब्दों में वो ये बताना चाहते थे हमको कि सामाजिक वर्ग केवल भारत तक नहीं था। जैसे होता ना कि ये लिमिटेशन, एक चीज़ की लिमिटेशन वो सिर्फ भारत के अंदर नहीं थी, वो पूरी दुनिया में फैली हुई थी। वो जो है ना दूसरी दुनिया में, मतलब अपने देश में जाके देखो, वो जहाँ का भी बंदा था यार, वो अपने देश में जाके देख रहा है, यहाँ पे भी कुछ लोगों को ऊपर नीचे दर्जे बांट रखे, यहाँ पे भी ऐसा ही था भारत के अंदर भी। मतलब इसने बताया कि ऑलमोस्ट सब जगह पे सेम ही सीन चल रहा है, यहाँ पे सबको जो है अलग अलग गरीबी अमीरी क्या काम करता है उसके हिसाब से उसको बांट रखा है। हालांकि बताता है कि ये जो है ना उसकी शूद्रों को और जो है वैश्यों को यहाँ पे जो है ब्राह्मण जो है अपने आप को बड़ा उच्च दर्जे का मानते हैं, जो है बोलते हैं हम तो ब्रह्मा के मुख से जो है मतलब जन्म हुआ है हमारा। उसके अलावा बताते हैं क्षत्रिय जो है बाजुओं की ताकतें हैं। उसके अलावा जो है वैश्य और जो है ना ये लास्ट वाला था शूद्र, तो इनको जो है बराबर सी का दर्जा है, ज़्यादा फर्क नहीं है इनके दर्जे में। इनको ऊपर वालों की सेवा करनी होती है, ये अपने आप को जो है कभी भी ऊंचे दर्जे का नहीं मान सकते। तो ऐसे लोगों को बांटा गया था जाति के हिसाब से या फिर कुछ भी करके, बहुत ख़राब सिस्टम बनाया गया था। अब इसके आगे आता है इब्न बतूता तथा अनजाने को जानने की उत्कंठा। आज बहुत जान लिया वैसे मुझे लग रहा है आपको, है ना, इतने सारे नाम वैसे भी याद नहीं रहेंगे आपको। चलो एक काम करते हैं, इस पार्ट को आधा पार्ट हो गया वैसे, डोंट वरी, आधा पार्ट अगले भाग में कराऊंगा मैं। आसान सा पार्ट था, ज़्यादा कुछ था भी नहीं। एग्जाम्स के लिए बिल्कुल मत घबराना क्योंकि इस चैप्टर से बहुत कम आता है, बहुत ही कम आता है। हड़प्पा सभ्यता वाले पार्ट को जरूर कर लेना, उसमें से हर बार आता है, अच्छे नंबर का आता है वो भी। तो बाकी मैं चैप्टर जो भी चैप्टर करा रहा हूँ उसके साथ में बता भी रहा हूँ कि ये इस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है या नहीं है, तो वो चीज़ आपको हेल्प करेगी कि कौन कौन से चैप्टर पे आपको फोकस करना चाहिए, कौन से पे नहीं करना चाहिए। चलो वीडियो ख़त्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ class six, seven, eight, nine, ten, eleven और ट्वेल्थ क्लास की सभी सब्जेक्ट की वीडियोस हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई अपडेट हो आपके काम का हो तो आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।